आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे Vikas Ecotech के बारे में। ये स्टॉक एक मल्टीबैगर जरूर है, बट अभी लोअर सर्किट लग रही है, अच्छी खुशखबरी आने वाली है, पर लोअर सर्किट कहां रुकेगा ये एक मिलियन डॉलर क्वेश्चन है जिसका आंसर करने की कोशिश करेंगे। इसको उस लेवल तक मत बाय कीजिएगा या एवरेज मत कीजिएगा जहां पर हम इस वीडियो में बताएंगे लेवल, पूरा कैलकुलेशन के साथ आपको आंसर करेंगे। रेवेन्यू का प्रोजेक्शन अगर देखा जाए तो 25% हायर है 2022 का, जो कि एक पॉजिटिव न्यूज मानी जाएगी कंपनी के रेफरेंस में। तो देखिए यहां पर डेप्ट को थोड़ा कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, इक्विटी वैल्यू बढ़ रही है जो स्टॉक के लिए अच्छा माना जाएगा। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो एक के नीचे पहुंच गया अब इनका। सेकंड फेज ऑफ डेप्ट रिडक्शन प्लान चल रहा है, जिसके चलते हुए 100 मिलियन तो ऑलरेडी उन्होंने पे कर दिया है, 250 मिलियन और पे करेंगे इस फेज में। तो बैंक्स के लोन रिड्यूस करेंगे 40% तक और पैट को पॉजिटिव इंपैक्ट आएगा हमारे हिसाब से इस स्टॉक में। तो ये बहुत अच्छी खबर है, बट अभी कंटिन्यूअसली लोअर सर्किट चल रहा है। तो देखिए ये इसका हमने जो भाव के हिसाब से तय किया है, तो जो ब्लू बार है ये इसका प्राइस रिप्रेजेंट करता है पिछले दो महीने का। दो महीने से भाव ऊपर चढ़ता जा रहा था, चढ़ता जा रहा था, चढ़ता जा रहा था। अब ये भाव एवरेज की तरह से नीचे गिरता जा रहा है, तो कहां पर जाकर रुक सकता है? अगर आप देखें दो कैंडल बहुत ऊंची बनी हुई है वॉल्यूम के साथ में, यहां पर वैल्यू सबसे ज्यादा इनकी ट्रेड हुई थी, 35 करोड़ वैल्यू ट्रेड हुई है इसकी यहां पर 24 जनवरी को। तो ये लेवल जो था इसका था उस टाइम पर पांच रुपए पचास पैसे का, तो अब ये लेवल टूट गया है, इसका मतलब ये अब रेजिस्टेंस की तरह से काम करेगा इसके लिए पांच रुपए पचास पैसे का शॉर्ट टर्म के लिए। तो सपोर्ट क्या होगा? सपोर्ट के लिए अगर आप इस टावर को देखें तो शुरू में जब यहां से वॉल्यूम बढ़ना शुरू हुआ, जहां पर वैल्यू कम वैल्यू ज्यादा होनी शुरू हुई, तो 28 करोड़ वैल्यू के शेयर खरीदे गए थे यहां पर, और इसका जो प्राइस बन रहा है वो बन रहा है करीब चार रुपए दस पैसे के आसपास। तो अब जो हमारा मेजर सपोर्ट रहेगा चार रुपए के आसपास, चार रुपए दस पैसे के आसपास रहेगा। इससे पहले आप अभी इसको खरीदने की कोशिश मत कीजिएगा। इसके आसपास जितना अपना चाहे ट्रायंगल पैटर्न में इंप्लीमेंट करके आप अपने पोर्टफोलियो में इसको ऐड कर सकते हैं। ये आपको एक बढ़िया रणनीति पता लगेगी इस तरह के एनालिसिस के साथ में। सीधा वॉल्यूम नहीं है, ये वैल्यू है कि वैल्यू कहां पर इसकी सबसे ज्यादा ट्रेड हुई है। तो I hope this point is clear. तो चार रुपए से पहले इसको खरीदने की जरूरत नहीं है अभी हमारे हिसाब से। और यहां पर पैट तो अच्छा जंप हुआ है, सत्रह हजार प्रतिशत का जंप हुआ है। सेल्स भी इंप्रूव हुई है, देखिए साढ़े तीन करोड़ का प्रॉफिट आया इस बार। तो एक साल में परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं था, अभी चौबीस परसेंट के आसपास रिटर्न दिया है, बट आगे चलकर पॉजिटिव टेरिटरी में ये आएगा, क्योंकि अभी इसकी प्रॉफिटेबिलिटी नेगेटिव थी, अब यहां पर ये पॉजिटिव प्रॉफिटेबिलिटी आएगा। तो हमारे हिसाब से बाइंग लेवल चार रुपए के आसपास होना चाहिए Vikas Ecotech का।
ओवर वैल्यू होने की वजह से थोड़ा सा स्टॉक में गिरावट आ रही थी। People are getting more aware और यहां पर इन्होंने अपना प्लास्टिक का एक प्रोडक्ट बनाना शुरू किया है जो महज छह महीने के अंदर वो प्लास्टिक यूज करेंगे तो जमीन में गल जाएगी वो, वरना पुरानी प्लास्टिक 200-200 साल तक चलती रहती है। तो इसके लिए इन्होंने पीएचए कंपोनेंट को काम किया है और अरो पीएचए के साथ इन्होंने जॉइंट वेंचर शुरू किया है। तो हमारे हिसाब से इस इंडस्ट्री मल्टीपल सेगमेंट को प्रोड्यूस करती है अपनी सप्लाई, तो ये हमारे एक अच्छा रिकमेंडेशन है आपके लिए। प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर। पांच परसेंट ज्यादा किसी भी स्टॉक में निवेश मत कीजिए, पेनी स्टॉक है तो दो परसेंट का नियम लगेगा वहां पर। और अगर हम आउटलुक की बात करें, हमारा व्यू बहुत बुलिश है। लॉन्ग टर्म का टारगेट इसका सौ रुपए के ऊपर है, बशर्ते आप इसको राइट लेवल पर खरीदें और पेशेंसली इसके साथ वेट करना है। अगर किसी स्टॉक का पर्टिकुलर बाई लेवल जानना है तो हमारे चैनल पर पेड मेंबर बन सकते हैं। मार्केट कैप की दृष्टि से ये एक पेनी स्टॉक है, तो पेनी स्टॉक में दो परसेंट ज्यादा आपको निवेश करने की जरूरत नहीं है। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।